है इसको प्रेंट करेंगे तो आज का हम टॉपिक है अलीमेंटर के नाल क्या होता है इसका इसकी फंक्षन क्या होते है आज हम इसको डिस्क्राइब करेंगे तो अभी तक आपने मारे चैनल को लाइक शेयर और श्राइब नहीं किया हुआ तो कर दिचिए जैसे कि यान पहता हका वो जीए आपको मिलती रहे तो स्ट्राइट करते हैं बिन्या किसे डेडी के स्ट्राइड एलीमेंटर के इना वीजा छू प्रेंट्स प्रेंज्ज लेकर यहां से जो हुछ इस्हूर होता है अ कि अन स्ट्पस्ट्द के गफियह होता है ठीश HOW तो म्होंत यह वाला, यह यह को आता है, जो यह इसा इसे हम ऐलिमेंटर्र कैनाल कहते हैं, एत इसे हम गार्त क्या ब सिय्द चम कर केते हैं विरन इसे हूं घया आइप ग्लेय केटेuben, इसे जिद त्रöt कRI श्र. क्या च bom में जूने यह पुरम में जूने को किर चा जाता है celery glens होते हैं or isofagus आता है उसके बाद इसमें stomach भी आता है and small intestine small intestine में types रहे उसके जहने हम eugenium, ileum, jeugenium पिर्णस ठीक है और उसके बाद जो है large intestine आता है large intestine के भी types हैं चैक हम हैं फसरा appendix है और दिसरा ascending colon है और उसके बाद descending colon है उके फेंड्स तो इसमें केकियम होता है appendix होता है उसके राव ascending colon होता है large intestine के पार्ट से है descending colon होता है segment colon होता है इसके बाद rectum और फिर अनस आ जाता है तो यह सब हमारा क्या था elementary canal तो यहाँ पर देख लेते हैं इसके structure क्या होती है फिर से organs of GI tract यानि के gastrointestinal tract होता है उसके organs जो है इंकल्यूद औरल केविटी औरल केविटी होती है pharynx होता है और उस ओस फेगर्स होता है stomach और बेसमाल इंटेस्टान and large intestine ओके फ्रेंड्स यह इसके structure में आ जाते हैं accessory organs इंकल्यूद होता है यानि की teeth आ जाते है tongue यानि की जबान delivery glands आ जाते है liver, gallbladder, pancreas यह सब आ जाते है इसमें जो gastrointestinal tract होता है वो इस्टेंड होता है कहां से mouth से अनस तक यह हमारा mouth है और यह कहां तक होता है अनस तक इसके बीच क्या क्या आता है oral cavity से यह शुरू होता है और फिर उसके बार pharynx आता है यहां पर और फिर oisophagus आता है oisophagus क्या करता है pharynx और stomach को आपस में connect करता है pharynx oisophagus कहां खुलता है stomach में और फिर stomach कहां खुलता है stomach कहां खुलता है सेमल इंटसिटैंड में और इसके बाद आता है लाज इंटसिटैंड, इस है आ कातम होता है यहां पर निस पर हमारा हां पर हमेला कता मुंन सेम्स्टिव सिस्टम तो फ्रेंड्स जी आइड्रेक आपको अगए उगा ज्यसे हम गेस्टों infect and इसमें इससेरी ओर्गन होते हैं जिसे हम टीथ टंग इस्याब्री ग्लैंस लिवर गाल ब्लेडर पंक्राइज इनका बें में फंक्षिन होता है तो जो गेस्टो इंटेस्टिनल ट्रेक्ट होती है वह माउस से एनस चाहिते है इस तुब होता है एदिस लोकल डिफ्रेंशेद इसमें locally differentiated structures होती है it is specialized at various points along its length यह specialized होता है means खास होता है मुक्तलिफ points पर length के हिसाब से with each region designed to carry out different role इसका हर एक region जो है न वो different role को play करता है overall process of digestion में digestion के process और absorption के process में इसका हर एक different different region जो होता है वो different play करता है role overall process में gesto-intestinal जो होता है tract is x approximately इसकी जो length होती है वो 9 meter होती है यह बहुत important है इंटिटेस में भी आता है कि इसकी length 9 meter होती है और foot में हमें कहें तो 30 foot is यह long होता है okay friends it runs it traverse traverse the thoracic cavity and interest यह क्या करता है friends यह थोड़ी से यह जहां पर हमारा फेरंग्स होता है वहां से यह abdominal cavity में आता है यानि जहां पर हमारा इस टोंमक व को होता है वहां पर आता है कि कहांसे at a level of diafarm diafarm जो है वह एक मसल है यह यह यहां पर हम देख लेते हैं ठीक है friends तो यह क्या है यह क्या थोड़ेक से थोड़ेसे कैविटी से हम कहेंगे और जो यहां पर हमारा डायाफ्राम होता है और यह हमारी सारी क्या कहता ही है अभ७ूमिनल के ठीजन के एWow का ख्वस्त आपकर तो अमिंदि आपको थोड़ीसे। gastrointestinal tract में in gastrointestinal tract में कुछ organs होते हैं कितने organs होते हैं यह सवाल आजाता है to gastrointestinal tract में six organs होते हैं जिसरे ओरल, powder, pharynx, oesophagus, systemus, small intestine, large intestine और पेक अज़क और कुछिछयन आते हैं कि accessory organs कितने होते हैं gastrointestinal tract में तो वहां पर भी ठे और्गंस आ जाते हैं जैसे तीर, टांग, सलेवरी ग्लेंस, लेवर, गाल ब्लेडर, और पैंक्रियास तो यह याज रुखना चाहिए हमें हमेशा और इस केस्टो इंटरस्टिनल की हमने लेंद कितनी पड़ी थी ट्रेक की नाइन मीटर्स, यहां फुट में कहें तो ठाटी फुट लॉंग होता है और डाइजस्टिव ट्यूब कंसिस ओ फॉर मेजर लेयर्स, डाइजस्टिव ट्यूब में फॉर मेजर लेयर्स होती हैं, कितनी लेयर्स होती हैं, और जिसे हम ट्यूनिक्स भी कहते हैं, फॉर मेजर लेयर्स होती हैं जिसे हम ट्यूनिक केते हैं एंटर्नल मुकोसा होता है इंटर्नल जो होती है लेयर्से हम मुकोसा केते हैं ओके फ्रेंट्स और जो एक्स्टर्नल होती है उसे हम सेरो सा केते हैं इनके बीच में क्या होती है मस्कूलरीज और सब म्यूकोसा लेयर्स होती है इनके बीच में किनके बीच में इंटर म्यूकोसा और एक्स्टरनल म्यूकोसा के बीच में सब म्यूकोसा और मस्कूलरीज होती है लेयर्स these four tunics are present in all areas of digestive tract यह जो four tunics and layers है कौन से कौन से internal mucosa, external, serosa, sub mucosa, muscularis यह four layers होती है यह हर एक digestive tract में मुझूद होती है और from oisopagus से एनस की तरफ तो friends आपको पता चल गया होगा elementary canal क्या है उसके structure का function दो फ्लान के लिए लाफिस मिलते हैं अगले वीडियो में और अगले वीडियो में इसला हम discuss करेंगे oral cavity को, palate को and celebrity glands को तो देखना मत भूलिएगा फ्लान के लिए लाफिस